नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंशुमन नायक और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Indian Defence News की defence टॉक सीरीज में, जहां पर हम रोज नए नए defence updates के बारे में बात करते हैं। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। आज की पहली अपडेट Indian Navy की तरफ से है और अभी हम Indian Navy की तरफ से अनाउंस किए गए कुछ बहुत ही बड़ी अपडेट के बारे में बात करने वाले हैं। अभी के लिए Indian Navy की मेजॉरिटी वॉरशिप्स में एयर defence मिसाइल के तौर पर एम आर सैम और बैरक वन जैसे सिस्टम को डिप्लॉय किया गया है, जिसमें से बैरक वन सिस्टम को बहुत ही जल्दी हमारी V L S R SAM से रिप्लेस करने का प्लान किया गया है। लेकिन फिर भी अगर नेवी की ultra long range air defence capabilities की बात करें तो उसमें हम कहीं ना कहीं पीछे पड़ रहे हैं। इसी को लेकर अभी Indian Navy की तरफ से एक बहुत ही बड़ी स्टेटमेंट दिया गया, जिसमें Indian Navy की तरफ से बताया गया कि अभी डीआरडीओ की तरफ से Indian Navy के लिए एक next generation air defence system या एयर defence इंटरसेप्टर मिसाइल को डेवलप किया जा रहा है, जो कि 250 किलोमीटर से भी ज़्यादा दूरी से दुश्मन की incoming aircraft, cruise missile, hypersonic missile और यहाँ तक कि बैलिस्टिक मिसाइल को भी इंटरसेप्ट करने में सक्षम होने वाला है। इसको इंडियन एयरफोर्स के लिए डेवलप किए जा रहे प्रोजेक्ट कूसा से डिराइव किया जा रहा है, जो कि उसके नेवल वेरिएंट होने वाला है और इसमें डेवलप किए जाने वाले मिसाइल्स को फिलहाल PGLRSAM का नाम दिया जा रहा है और अभी इन मिसाइल्स की फैब्रिकेशन वर्क को करना Start किया जा चुका है। उम्मीद किया जा रहा है कि अगले साल तक इनकी टेस्टिंग करना शुरू किया जाएगा। ये इंटरसेप्टर मिसाइल हाइपरसोनिक मिसाइल्स होने वाला, जो कि मार्क सेवन की स्पीड में ट्रैवल कर सकेंगे और ये दुश्मन की एंटीशिप क्रूज मिसाइल और बैलिस्टिक मिसाइल को आसानी से इंटरसेप्ट कर पाएंगे। और इनको इंडक्ट करने के बाद Indian Navy की हर एक वॉरशिप की एयर defence कैपेबिलिटीज कई गुना तक बेहतर होने की उम्मीद भी किया जा रहा है। नेवी का कहना है कि इन मिसाइल्स को कुछ इस तरीके से बनाया जा रहा है कि इनको हमारे सभी एग्जिस्टिंग वेसल्स में इंटीग्रेट बहुत ही आसानी से किया जा सकता है और इनको एम आर सैम के साथ मिलाकर डिप्लॉय किया जाने वाला है, जिससे हमारे वॉरशिप्स में एक मल्टी लेयर की एयर defence कवरेज को प्रोवाइड किया जा सकेगा, जिसमें पहले लेयर में PGLRSAM रहेगा जो कि 250 किलोमीटर के आसपास की टारगेट को इंटरसेप्ट करने का काम करेगा। फिर एम आर सैम रहेगा जो कि 50 किलोमीटर से लेकर 100 किलोमीटर के बीच के टारगेट को डिटेक्ट और उनके साथ एंगेज होगा। और उसके बाद V L S R SAM रहने वाला है जो कि 40 किलोमीटर के अंदर के टारगेट को न्यूट्रलाइज करने का काम करने वाला है। और इस तरीके की एयर defence कवरेज होने से हमारे वॉरशिप्स को किसी भी चाइनीज एंटीशिप क्रूज मिसाइल से, बैलिस्टिक मिसाइल से कोई भी खतरा नहीं होने वाला और कहीं ना कहीं इनको चाइनीज एंटीशिप बैलिस्टिक मिसाइल को ध्यान में रखकर डेवलप करने की उम्मीद भी किया जा रहा है। अगला अपडेट अस्त्र मिसाइल और tejas को लेके है। आज इंडियन एयरफोर्स की तरफ से दिए गए एक स्टेटमेंट के मुताबिक tejas के साथ आज अस्त्र मिसाइल को पहली बार stealth mode में टेस्ट किया गया था, जिसे टेक्निकली Networked Mode भी कहा जाता है। और मॉडर्न वीवीआर फाइट में दुश्मन को कंफ्यूज और सरप्राइज अटैक को करने के लिए ये काफ़ी काम आता है। आसान भाषा में कहे तो इसमें जो एयरक्राफ्ट दुश्मन को डिटेक्ट करता है या जिस भी एयरक्राफ्ट की रडार से दुश्मन को डिटेक्ट किया जाता है, वो यूजुअली मिसाइल को फायर नहीं करता है। और जो एयरक्राफ्ट दुश्मन को डिटेक्ट करता है, वो अपनी रडार की डाटा को डाटा लिंक के जरिए अपनी फ्रेंडली एयरक्राफ्ट के पास फॉरवर्ड करता है, जो कि पहले से ही स्टेल्थ मोड में ऑपरेट कर रहा होता है। यानी कि जो स्टेल्थ मोड में ऑपरेट कर रहा होता है, वो अपने रडार को बंद रखकर ऑपरेट कर रहा होता है, जिस वजह से उनकी पोजीशन के बारे में पहले दुश्मन को आसानी से पता नहीं चलता है। वरना रडार वार्निंग रिसीवर में दुश्मन को आइडिया लग ही जाएगा कि दुश्मन किस डायरेक्शन में मौजूद होता है, तो वो अपनी रडार को उस डायरेक्शन में करके दुश्मन को स्कैन करना चालू कर सकते हैं। तो ऐसे कंडीशन में अगर दुश्मन को एम्ब्यूज करना होता है तो एक एयरक्राफ्ट दुश्मन को डिटेक्ट करने का काम करता है और दूसरा एयरक्राफ्ट चुपके से लो फ्लाई करते हुए या टेरेन मास्किंग करते हुए रडार को इवेड करता हुआ दुश्मन के करीब जाने की कोशिश करता है, फ्लाइंग करने की कोशिश करता है। तभी जो मेन एयरक्राफ्ट होता है जो दुश्मन को एक्चुअली में डिटेक्ट करने का काम करता है, वो दुश्मन के ऊपर रडार को लॉक कर लेता है और दूसरा फ्रेंडली एयरक्राफ्ट जो होता है, जो स्टेल्थ मोड में ऑपरेट कर रहा होता है, वो मिसाइल को लॉन्च करता है। अब ऐसे कंडीशन में दुश्मन समझ नहीं पाता कि उस पर कहाँ से मिसाइल लॉन्च हुआ है, क्योंकि रडार वार्निंग रिसीवर में उसको दिख रहा होगा कि सामने कोई दुश्मन है जो कि उसमें लॉक कर रहा है, लेकिन मिसाइल वार्निंग किसी दूसरे डायरेक्शन के उसकी तरफ आ रहा होता है। तो ऐसे कंडीशन में मिसाइल और उसको फायर करने वाले एयरक्राफ्ट को लेकर दुश्मन जब तक कोई डिसीजन ले पाता है तब तक काफी समय बर्बाद हो जाता है और एरियल वॉरफेयर में एक एक सेकंड भी काफी मायने रखते हैं। अब अभी तक इंडियन एयरफोर्स के पास एक कैपेबिलिटीज मौजूद नहीं थे, लेकिन अभी इंडियन एयरफोर्स के पास Networked Mode में भी मिसाइल को फायर करने की कैपेबिलिटी आ चुकी है, जिसमें हम एवेक्स की मदद से भी दुश्मन पर बीवीआर मिसाइल को फायर कर सकते हैं। यानी कि हमारे रडार रेंज से बाहर मौजूद एयरक्राफ्ट के ऊपर भी, या दुश्मन को हम रडार में नहीं देख पा रहे तब भी हम उसके ऊपर मिसाइल को फायर कर सकते हैं और हमारा हर एक एयरक्राफ्ट स्टेल्थ मोड में ऑपरेट कर सकता है। अगला update multi role combat aircraft की टेंडर की तरफ से है। इंडियन एयरफोर्स इसी साल के अंत तक या एंड तक अपनी Multi-Role कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर इशू करने वाली, लेकिन ये Multi-Role का एग्जैक्ट मतलब क्या है इसका अभी तक कुछ क्लियर आइडिया नहीं लगा है और यही कुछ चीजें हैं जो कि कंफ्यूजन को क्रिएट कर रहे हैं। जब हम Multi-Role फाइटर जेट के बारे में बात करते हैं तो ये काफी कंफ्यूजिंग टर्म बन जाता है। मतलब आजकल जितने भी एयरक्राफ्ट को डेवलप किया जाता है उन सभी को कहीं ना कहीं Multi-Role कहा जाता है, लेकिन क्या ये सभी जेट इंडियन एयरफोर्स की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट को मीट कर पाएंगे, ये सबसे बड़ा सवाल है। आप सभी को याद होगा कि पहले जब इंडियन एयरफोर्स की तरफ से Multi-Role कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर को फ्लोट किया गया था, तब इसमें सिंगल इंजन फाइटर जेट का टर्म इस्तेमाल किया गया था, जिनका टोटल टेक ऑफ वेट 20 टन से ज्यादा नहीं होता था। फिर उसके बाद उसे कैंसिल करके एमएमआरसी टेंडर को फ्लोट किया गया, जिसमें ये बात कंफर्म था कि इसमें मीडियम एट क्लास की एयरक्राफ्ट को खरीदा जाने वाला था। लेकिन जब इसको कैंसिल करके फिर से Multi-Role कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर को फ्लोट किया गया, यानी कि वर्तमान जो टेंडर फ्लोट हुआ है उसे फ्लोट किया गया, तो उसके बाद Multi-Role का टर्म को लेकर काफी कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है और ये ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर के लिए काफी कंफ्यूजन को भी क्रिएट कर रहा है। ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर को समझने में दिक्कत भी आ रही है कि इंडियन एयरफोर्स की एक्चुअल रिक्वायरमेंट क्या है यहाँ पे, और इसी वजह से अभी काफी अननेसेसरी प्रपोजल भी आने लगे हैं जो कि इंडियन एयरफोर्स को इस टेंडर में ऑफर किए जा रहे हैं। जैसे कि इस टेंडर में अभी एफ फिफ्टीन ई एक्स और एस यू थर्टी फाइव जैसे एयरक्राफ्ट को भी ऑफर किया जा रहा है, जो कि टेक्निकली हैवीवेट क्लास के फाइटर जेट है, लेकिन अभी उनको Multi-Role कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर में फ्लोट किया जा रहा है। जबकि प्राइमरीली इंडियन एयरफोर्स की तरफ से ये बात क्लियर किया गया था कि इस टेंडर में हम लोग मीडियम वेट क्लास की फाइटर जेट को खरीदने वाले हैं और इसी चीज़ की वजह से इवोल्यूशन प्रोसेस और भी कॉम्प्लेक्स बनता जा रहा है। अगर इंडियन एयरफोर्स यहाँ पे Multi-Role का स्पेसिफिक डेफिनेशन प्रोवाइड करता है या इस टेंडर को और आसान करना चाहता है तो यहाँ पर Multi-Role का स्पेसिफिक डेफिनेशन को इंडियन एयरफोर्स को प्रोवाइड करना पड़ेगा और एक अपर लिमिट को भी यहाँ पे सेट करना पड़ेगा, यानी कि जो भी एयरक्राफ्ट इसमें ऑफर किए जाएंगे उनकी एग्जैक्ट वेट कैटेगरी को या टेक ऑफ वेट कैटेगरी को सेटअप करना पड़ेगा। तो इससे काफी क्लैरिटी मिल जाएगी, यानी कि इंडियन एयरफोर्स को इतने वेट वाले एयरक्राफ्ट चाहिए जिस वजह से जो ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर होंगे वो इंडियन एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट को सही तरीके से जज कर पाएंगे और इंडियन एयरफोर्स की रिक्वायरमेंट के हिसाब से एयरक्राफ्ट को ऑफर कर पाएंगे। और इससे सिर्फ इवोल्यूशन प्रोसेस आसान नहीं होगा बल्कि इंडियन एयरफोर्स को एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन लेने में भी मदद मिलेगी। और आने वाले दिनों में देखना ये होगा कि क्या इंडियन एयरफोर्स अभी अपनी Multi-Role कॉम्बैट एयरक्राफ्ट की टेंडर के लिए कोई क्लियर डेफिनेशन निकालती है, ताकि इस कंफ्यूजन को और ना बढ़ाते हुए इस टेंडर को जल्दी से जल्दी फाइनल किया जा सके और जल्दी से जल्दी हमको हमारे इंडियन स्काई के ऊपर Multi-Role एयरक्राफ्ट उड़ते हुए दिखे। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।